हेलो जी तो आज चुके हैं पर दोबारा से खेत पर और आज लगेगी अपनी दान कल पूरे गड़ा मच मच के मतलब पूरे टन है एक नमबर सब कुछ रेडी है बस दान लगाने वाले आएंगे फिर दान लगेगी अब दोस्तों मतलब यह देखो इसको ले लेकर जाएंगे बहां पर जाएंगे और इसको पटाएंगे दो जा रहा है ना अब इनको पटाएंगे और लोग भी आएंगे अभी आए नहीं तो बहा जाएंगे उसके बाद यह पटाएंगे और वहां जाके लगेगी देखना तम ठीक है तो बहा है दो जाएंगे खायएंगे अपाइंगे प्राएंगे आएंगे और यह दो रखायार क्याएंगे कि और वहां पर लागे कि देखना कि अज़ा है कि अज़ा है कि यह देख मतलब यह से दान लगती है कि एक एक पेड़ लगाना प्रता मुंस एक पेड़ लगा एदर इसे लगाना प्रता समझें कि यह देख हम अन्सेलिगती वह पूरा पूर पीड़ा आए उदर से और एक करके यह लगा दो और लौई यह विदो पूर पूरा पेड़न नहीं हैंजएstory करते हैं एक मतलब ऐसा देखो यह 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 बंखे आता है ठीक है यह यह बनके याता आता है और यह फिर इहराएंगे लगेंगे एक एक बताता हूं देखो अभी यह से एड़ा ठीक है यह और यह इसमें लगा दिया जहां पर यह पूरे में लगेगा अज़ा अधर की तो लग चुकी और यह देखो मौसम भाई खतनाक आज पानी गराना तो सही रह जाएगा यह बैसे भी हम इंजन से कर रहे हैं अभी पूरा पानी मचने के बाद भी गड़े मतलब पानी पी रहे हैं बहुत सारा तो इसके लिए इंजन परमेने चल रहा है दिन बर का और यह इत्ती लग चुकी है और यह मौसम भाई बहुत ही खतनाक यह देखो मौसम हो रहा है पानी अभी तो बस इंजन से चल रहा है और पैसे मौसम तो भाई बहुत टगड़ा हो रहा है और अब भी चल रही है तो अभी मैं चत्री लेकर आता हूं पहले एक यह देखो इत्ता हट चुका यह गाइस भी पानी गिर रहा था मतलब ठीक है और दान भी लग रही है और पानी भी गिर रहा है बादल हो रहा है और बहुत तैजी से पानी गिर रहा है भाई अब गहां मीट्रा बहुत तेज अभी जश्ट पानी गिरा और अब गहां तो का इस मतलब यह दो गाड़े तो अभी रहे जाएंगे क्यूंकि भाई टाम हो चका है उनका मतलब यह लोग लगा रहे हैं अभी बस जाएंगे तो यह देखो इतनी तो लग चुकी है भाई आज के वह पानी के पहले पानी नहीं किरा सुबर सुबर पानी किरा गहां मीटा फिर पानी किरा फिर गहां मीटा और अब फिर ही ट्रा है यह देखो तो गाइस मिलता है फिर